अ की conventional update बताया था जो कि हमने बताया था Redmi Note 8 Pro के अंदर य keep update आया है और बहुत छे लोगों ने बता कि ये तमया जुलायी से ये तो to my guess काफी दिनों से योज कर रहा हूँ इतना पुरान होने के बाद क्यों बता रहे हो तो मेरे फोन में अभी आया था तो मैं तो अभी मुझे पता लगा था तो मैंने अभी बता दिया था तो इसमें कोई ज़ाधा कट बड़ा वाली बात तो है नहीं तो बाकी मैं आपको बदाएता हूँ कि आप जब भी मतलब इसको स्क्रोल करते हो और या आपके सामने डोर आ जाता है तो इस प्रगार की प्रवलाम आपके सामने आ रहे होगी कि बार-बार में जो उपर एक और पेज आ जाता है इसको काटना पड़ रहा होगा तो इससे हम क स्क्रीन दिखाई दे रही है इस स्क्रीन पर आपको प्रेस करके रहना कहीं भी तो जैसी कि मैंने यहां पर प्रेस करके रखा और मेरे सामने इस प्रगार की ओप्शन आ गए है तो मैं सबसे पहले सैटिंग पर क्लिक करने के बाद जो नीची नीची आपको ओप्शन दिख अब हमारे सामने जो सेकेंड पेज था वो अपन नहीं हो रहा है जैसे के आप देख सकते हैं बिल्कुल डारेक्ट सीधा यही ओपन हो रहा है जो हमें चाहिए हैं बार-बार हमें उसको काटना नहीं पड़ेगा मतलब बार बार हम प्रेशान नहीं होंगे उससे तो गाईज यही बहुत लोगों ने क्योशन किया था जो कि मैंने मतलब इस्टाग्राम पर मैसेज आये थे बहुत लोगों के कि जो एप ड्रोवर है उसके उपर सेकेंड पेज होता है उसको हम कैसे हटाएं बार बार प्रेशान होगे उससे चुटकारा कैसे पाएं तो यह उसका तरिका था जो कि 101% काम करता है आप अपने फोन में ट्राइक कर सकते हैं तो गाईज तो इसी प्रकार की वीडियो में लेकर आता रहूँगा तो चैनलो सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज चैनलो सब्सक्राइब कर लिजीगा तो गाईज मिलते हैं अगले वीडियो तब तक के लिए टाटा बबाए जय हिंद वंदे मातरम जय भारत